हेलो डियर स्टूडेंट, लगातार हमारे चैनल के माध्यम से छत्तीसगढ़ के विभिन्न विश्वविद्यालयों की जो मेन एग्ज़ाम है आपका Annual exam, उसकी जानकारी लेकर के हमारे चैनल के माध्यम से आपको दी जा रही है। इसी कड़ी में अभी जो हम आपके लिए वीडियो लाए हैं वो आपका दुर्ग विश्वविद्यालय द्वारा जारी नोटिफिकेशन Annual exam से अधिसूचना जो जारी की गई है वो है। आपको इस वीडियो में पूरी दुर्ग विश्वविद्यालय की नोटिफिकेशन से संबंधित जानकारी बताई गई है, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्क्रीन पर आप नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे जो कि दुर्ग विश्वविद्यालय द्वारा जारी की गई है। यहाँ पर यह जो अधिसूचना है वो आपका रेगुलर, प्राइवेट, एक्स स्टूडेंट और जो सुपर सप्ली के स्टूडेंट हैं यानी कि सप्ली अंतिम चांस के छात्र हैं उनके लिए नोटिफिकेशन जारी की गई है मुख्य यानी कि वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए। तो यहाँ पे किन किन कक्षाओं के लिए आ, कौन सी डेट है, क्या आपका यहाँ पे फीस लगनी है और क्या आगे जानकारी है उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पे बताई गई है। सबसे पहले अगर हम बात करें कि आपको ऑनलाइन डेट कौन-कौन सा है, तो यहाँ पर सभी जो परीक्षार्थी हैं, चाहे आप किसी भी कक्षा के हो, UG, PG, BA, BSc, BCom, first second year, final year, जो भी, तो आपका जो डेट है ऑनलाइन का वो 4 जनवरी 2024 से स्टार्ट हो रहा है फॉर्म फिल के लिए, जिसकी अंतिम तिथि 14 जनवरी 2024 होगी। आप अपना फॉर्म जो है वो 14 जनवरी 2024 तक फिल कर पाएंगे। उसके पश्चात भी अगर कोई छात्र अपना फॉर्म फिल करने से छूट जाता है या उनको जानकारी लेट से पहुँचती है तो आप जो है सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ 21 जनवरी 2024 तक अपना जो फॉर्म है वो फिल कर पाएंगे। I hope आप जो बिना विलंब शुल्क की डेट है उस तक अपना फॉर्म फिल कर लीजिए, क्यों बेवजह आप सौ रुपये यहाँ पे पेड करेंगे, ठीक है। उसके पश्चात आपको अपने जो हार्ड कॉपी होगा जो आपने ऑनलाइन फॉर्म फिल किया है उसको 22 जनवरी 2024 तक अपने महाविद्यालय में जहाँ के लिए आप, जिस कॉलेज के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर अपने और भी प्रीवियस ईयर के जो मार्कशीट वगैरह होते हैं उसको अटैच करके और आपकी कॉलेज के द्वारा जो डॉक्यूमेंट मंगाई जा रही है उसको आपको महाविद्यालय में जमा करना होगा, ठीक है। उसके पश्चात आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करने के लिए कौन-कौन सी और अनिवार्य जानकारी चाहिए वो देख लीजिए। आपको फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पर एक A B C I D की आवश्यकता पड़ेगी। A B C D I D क्या है वो हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित एक जर-, आवश्यक जानकारी होगी, ठीक है। यहाँ पर A B C D I D जो है वो आप कहीं भी अगर फॉर्म फिल कराना चाहते हैं तो वो लोग आसानी से आपको बना करके दे देंगे, आपको यहाँ पे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और साथ ही अगर आपके फॉर्म में, जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अधिकतर स्टूडेंट के साथ ऐसा होता है, अगर आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक हो जाता है तो आपको यहाँ पे ऑनलाइन एक सौ बीस रुपये।
शुल्क के माध्यम से अपना जो फॉर्म है वो करेक्शन कर सकते हैं। और करेक्शन किस प्रकार से होगा, तो आपको यूनिवर्सिटी नहीं जाना है, आपको आपके संबंधित महाविद्यालय में ही आपको संशोधित करके फॉर्म दिया जाएगा। कई जो कॉलेज वाले होते हैं वो आपको फॉर्म करेक्शन से मना करते हैं, तो आप यह नोटिफिकेशन उनको दिखा सकते हैं कि यूनिवर्सिटी ने साफ कहा है कि जो भी त्रुटि होती है वो यहाँ पे आपके कॉलेज के द्वारा ही सुधार किया जाएगा। ठीक है, अगर आप यूनिवर्सिटी जाते हैं तो आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा जो फीस है एक सौ बीस रुपये वो पेड करना होगा और आप अपने कॉलेज के द्वारा यहाँ पे फ्री में सुधार कर सकते हैं। ठीक है, I hope आपको जानकारी समझ आई होगी। और आप अपना फॉर्म किस प्रकार फिल करेंगे, तो जो पूर्व के छात्र हैं यानी कि नए नए जो छात्र होंगे फर्स्ट ईयर का रेगुलर वाले, उनका तो जो इनरोलमेंट फॉर्म के टाइम यूज़र आईडी पासवर्ड बना होगा उससे फिल कर लेंगे। और अगर आप प्राइवेट के हैं और पहली बार यूनिवर्सिटी में किसी भी कक्षा के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपका नया यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट होगा। और पुराने स्टूडेंट हैं तो आपके पास ऑलरेडी यूज़र आईडी पासवर्ड होगा जिससे आप लॉगिन करके फॉर्म जो है वो फिल कर पाएंगे। ठीक है, आईडी पासवर्ड नहीं है तो भी इसे आप अपने महाविद्यालय के द्वारा या यूनिवर्सिटी के हेल्पलाइन नंबर में कांटेक्ट करके आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड जो है वो ले सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से यह जो जानकारी है उसके पश्चात और क्या-क्या आवश्यक नोटिफिकेशन दी गई है वो भी आपको हम आगे चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पर फीस आप देख सकते हैं कि अगर आप बीए बीकॉम के रेगुलर के छात्र हैं तो आपको ग्यारह सौ रुपये फीस पेड करना होगा और प्राइवेट के छात्र हैं बीए बीकॉम के तो सोलह सौ दस रुपये। वहीं अगर आप एक्स स्टूडेंट से अपना फॉर्म फिल करते हैं तो ग्यारह सौ रुपये यहाँ पे शुल्क है। और सुपर सप्ली यानी कि पूरक अंतिम चांस के छात्र हैं तो आठ सौ बीस रुपये फीस पेड करना होगा। बीएससी और बीएससी होम साइंस के रेगुलर के लिए ग्यारह सौ तीस रुपये रखी गई है, प्राइवेट के लिए सोलह सौ दस रुपये। आप चाहे किसी भी कक्षा के हों, अगर आप प्राइवेट से अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे सोलह सौ दस रुपये ही आपको शुल्क जो है वो पेड करना होगा। ठीक है, और अगर आप बीएससी एक्स स्टूडेंट हैं तो ग्यारह सौ तीस रुपये, सप्ली के हैं बीएससी से हैं तो एक हज़ार पचहत्तर रुपये यहाँ पे शुल्क पेड करना होगा। चूँकि बीएससी में प्रैक्टिकल सब्जेक्ट होते हैं इसलिए यहाँ पे फीस जो होती है उनकी वो भी अधिक होती है। ठीक है, बीसीए के लिए अट्ठारह सौ दस रुपये रखी गई है रेगुलर के लिए, एक्स के लिए भी अट्ठारह सौ दस, और वहीं अगर आप बीसीए से सुपर सप्ली का दिलाना चाहते हैं तो एक हज़ार पचहत्तर रुपये शुल्क रखी गई है। वहीं आप एमए, एमएससी, एमकॉम के प्राइवेट के लिए अप्लाई करते हैं और एमएससी मैथ्स में होता है जैसा कि आपको पता होगा, तो सोलह सौ दस रुपये यहाँ पे प्राइवेट का शुल्क रखा गया है एमए, एमएससी, एमकॉम के लिए, चाहे आप प्रीवियस के छात्र हो या अंतिम के छात्र हो। B lib and information science के लिए एक हज़ार पचासी रुपये है और एक्स के लिए भी उतनी ही फीस रखी गई है। बीए बीएड के छात्र हैं तो बारह सौ पचास रुपये रेगुलर के लिए, एक्स के लिए भी उतनी ही यहाँ पे फीस रखी गई है और सुपर सप्ली के लिए आठ सौ बीस रुपये शुल्क रखी गई है। बीएससी बीएड के लिए बारह सौ अस्सी रुपये है, एक्स के लिए भी बारह सौ अस्सी रुपये है और सुपर सप्ली के लिए एक हज़ार पचहत्तर रुपये रखी गई है। वहीं अगर आप PG diploma in tourism and hotel management, psychological guidance and counselling के छात्र हैं तो ग्यारह सौ नब्बे रुपये फीस आपको पेड करना होगा और M Phil in clinical psychology social work के छात्र हैं तो तेरह सौ अस्सी रुपये यहाँ पे आपका रेगुलर और एक्स स्टूडेंट के लिए उम्मीद करते हैं आपको दिए गए इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ आया होगा। साथ ही आपको जो ऑनलाइन डेट है, जो फीस पेड करना है और फॉर्म किस प्रकार से आप फिल करेंगे उसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो कमेंट के माध्यम से आप जो है वो अपना डाउट क्लियर कर लीजिए। जो भी जानकारी आपको चाहिए रहेगी हम आपको उपलब्ध कराएंगे। और नए हैं, पहली बार आए हैं चैनल में तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। खासकर अगर आप प्राइवेट के छात्र हैं तो बिल्कुल आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि प्राइवेट के जो छात्र होते हैं उनको प्रैक्ट-, आगे चल करके प्रैक्टिकल एग्जाम की जो जानकारी है वो उपलब्ध नहीं हो पाती है और वो अपने प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से चूक जाते हैं। तो हमारे चैनल के माध्यम से अगर फ्यूचर में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की भी जानकारी मिलती है तो उसकी जानकारी आपको उपलब्ध कराई जाती है। और साथ ही और भी विभिन्न जानकारियों के लिए विश्वविद्यालय की जो भी आती है वो हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त होगी। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और इस जो इन्फॉर्मेशन वीडियो उसको अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करिए ताकि उनको भी इसकी जानकारी प्राप्त हो सके। मिलते हैं आपसे एक नए इन्फॉर्मेशन वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।